तो सबसे पहले टाइप है even फंक्शन। Even फंक्शन क्या होता है? देखो ऐसे फंक्शन जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं, वो कंडीशन क्या है कि अगर आप उसमें x की जगह माइनस एक्स पुट करो तो फंक्शन पर कोई असर ना पड़े, फंक्शन जैसा पहले था वैसा ही रहे। जैसे फंक्शन मेरे पास है यहाँ पे f of x equal to x square, मैं x की जगह पे माइनस एक्स पुट कर रहा हूँ तो यहाँ पे x की जगह पे भी माइनस एक्स आ जाएगा। अब माइनस एक्स का स्क्वायर क्या होता है? X square. तो देखो मैंने फंक्शन में x की जगह माइनस एक्स पुट किया और फंक्शन को कोई असर नहीं हुआ, वो ओरिजिनल जो है वैसा ही रहा। तो ये एक्स स्क्वायर किसके बराबर है? F of x. तो इस एक्स स्क्वायर की जगह मैंने लिख दिया एफ ऑफ एक्स, तो कंडीशन अचीव हो गई, एफ ऑफ माइनस एक्स बराबर है एफ ऑफ एक्स के। एक और एग्जाम्पल मैंने दी है कि हमारे पास एक फंक्शन है कोसाइन फंक्शन कॉस एक्स। इसमें जब देखो x की जगह मैंने माइनस एक्स पुट किया तो ये आपको ट्रिग्नोमेट्री में पता होगा कि जब कॉस के अंदर अगर आप नेगेटिव एंगल पुट करते हो तो वो नेगेटिव इग्नोर कर दो, उस पर कॉस का कोई असर नहीं पड़ता। Cos minus x cos x के ही बराबर होता है, ठीक है। और कॉस एक्स इसके बराबर है एफ ऑफ एक्स, तो कॉस की जगह मैंने लिख दिया एफ ऑफ एक्स। तो यहाँ पे देखो एफ ऑफ माइनस एक्स इसके बराबर हो गया, एफ ऑफ एक्स के बराबर हो गया। इसी तरीके से आपके पास कोई भी सवाल आ जाए, मैं दो तीन और एग्जाम्पल भी यहाँ पे दे दूंगा ताकि मजीद कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो ये दो एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को दे दी even फंक्शन से रिलेटेड। तो पहला पॉइंट even फंक्शन से रिलेटेड ये वाला था। हम ऑड फंक्शन भी साथ पढ़ लेते हैं। ऑड फंक्शन क्या होता है जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं कि अगर हम उसमें x की जगह माइनस एक्स पुट करें तो ओरिजिनल फंक्शन तो आ जाएगा विद नेगेटिव साइन, ठीक है। यहाँ पे ओरिजिनल फंक्शन आ रहा था विद पॉजिटिव साइन कि फंक्शन को कोई असर नहीं पड़ रहा, लेकिन यहाँ पे फंक्शन आ तो जाएगा लेकिन फंक्शन को ये असर पड़ेगा कि उसका साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, उसके साथ नेगेटिव आ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल मैंने दी है f of x equal to x cube. अब आप x की जगह अगर माइनस एक्स पुट करोगे तो माइनस एक्स क्यूब क्या होगा, माइनस एक्स क्यूब के बराबर, ठीक है। तो देखो ओरिजिनल फंक्शन एक्स क्यूब तो आ गया विद नेगेटिव साइन, ठीक है। तो एक्स क्यूब की जगह आप क्या लिख सकते हो, f of x. X cube की जगह मैंने लिख दिया f of x with minus sign, तो एफ ऑफ माइनस एक्स बराबर हो गया माइनस एफ ऑफ एक्स। तो ये कौन सा फंक्शन कहलाया जाएगा, ऑड फंक्शन। और इनके नाम भी अगर आप ये देख सकते हो, अल्जेब्रिक अगर फंक्शंस को आप देखो, अगर पावर टू है, पावर फोर है, पावर एट है, जितने भी even पावर हैं तो वो वाले फंक्शन क्या होंगे, even फंक्शन। और देखो जितने भी ऑड पावर होंगे जैसे x, x cube, x five, x seven, ये सब क्या होते हैं, ऑड फंक्शन। तो यहीं से इनका नाम हमने रखा हुआ है even and odd function. अच्छा देखो कॉस की प्रॉपर्टी होती है कि अगर कॉस के अंदर आप नेगेटिव पुट करो तो आंसर पॉजिटिव ही आता है, अगर आप नेगेटिव पुट करो तो आंसर कॉस एक्स ही होगा।
लेकिन साइन की प्रॉपर्टी है कि अगर साइन के अंदर नेगेटिव पुट करो तो साइन एक्स तो आ जाता है विद नेगेटिव साइन। ये आपने फर्स्ट ईयर ट्रिग्नोमेट्री में चैप्टर नंबर टेन में पढ़ा होगा। तो साइन माइनस एक्स बराबर होता है माइनस साइन एक्स के। अब देखो ओरिजिनल फंक्शन तो आ गया sine x with negative sign, तो ये कौन सा फंक्शन होगा? Odd function. और कंडीशन कैसे लाओगे? साइन की जगह आप लिख दो एफ ऑफ एक्स माइनस अपनी जगह पे, तो देखो एफ ऑफ माइनस एक्स बराबर है माइनस एफ ऑफ एक्स के। तो दो एग्जाम्पल मैंने ऑड फंक्शन की दे दी, दो एग्जाम्पल मैंने even फंक्शन की दे दी। अब इन दोनों से रिलेटेड दूसरा पॉइंट, और वो है इनकी Symmetry. जो even फंक्शंस हैं वो सिमेट्रिकल होते हैं अबाउट वाई एक्सिस। कहने का मतलब वाई एक्सिस के इस तरफ जो इमेज है सेम वाई एक्सिस के इस तरफ भी वही इमेज होगी। इसकी एग्जाम्पल आप ये ले सकते हो कि अगर आप सीधे खड़े हुए हो और ये आपके सामने शीशा है पूरा, ठीक है, तो जब आप शीशे में देखोगे आपको लगेगा कि शीशे के पीछे भी एक आप खड़े हुए हो। जब आप शीशा देखते हो तो आपको लगता है ना कि शीशे के पीछे आपका इमेज नज़र आ रही है। तो ये बिल्कुल सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस की एग्जाम्पल है कि वाई एक्सिस है, इधर आप खड़े हुए हो और सेम इधर आप भी खड़े हुए हो, ठीक है। जैसे वाई एक्सिस के इस तरफ जो Graph है सेम Graph वाई एक्सिस के इस तरफ भी है, तो इसको आप बोलते हो सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस। या इसको दूसरी तरह भी आप समझ सकते हो कि अगर ये पेज है और इस पेज को आप फोल्ड करोगे इस तरफ, तो जो इस तरफ आपके पास Graph आया हुआ है ना, सेम Graph इस तरफ भी मौजूद होगा। तो अगर आप ये फोल्ड करोगे ये पूरा Graph इसके ऊपर आ जाएगा, पूरा मैच कर जाएंगे आपस में। तो इसको आप बोलोगे symmetrical about y axis. Same जो मॉडुलस फंक्शन है वो भी even फंक्शन होते हैं। देखो वाई एक्सिस के इस तरफ जो Graph है सेम वाई एक्सिस के इस तरफ भी है। और इसके बैक एग्जाम्पल है अगेन वही जो बात है, अगर आप इस पेज कंसीडर कर लो इसको पेज, तो अगर दरमियान से आप पेज को फोल्ड करो, इसको यूं करो, तो जो ये Graph है सेम एज it is ये इसको इसके ऊपर आ जाएगा। तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा ये Graph जो है ये सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस है। और जो ऑड फंक्शन होते हैं वो सिमेट्रिकल होते हैं, सिमेट्रिक होते हैं, या सिमेट्रिकल लिख दो वर्ड अच्छा रहेगा, अबाउट ओरिजिन। ओरिजिन के अबाउट वो क्या होते हैं? सिमेट्रिकल होते हैं। अब ये ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिकल को समझने के दो तरीके हैं। एक तो आप इस तरह कर सकते हो, अगर आप इसको Graph मैं यहाँ पे ज़रा बनाता हूँ, ये जो मैंने Graph बनाया हुआ है ना f of x equal to x cube का, इसको मैं यहाँ बनाता हूँ, ठीक है। तो आप Graph का ये वाला हिस्सा ओरिजिन तक जो है ना, ओरिजिन से पहले पहले ये वाला हिस्सा, इसको कंसीडर करो और दूसरी तरफ यही हिस्सा बनाओ, अपसाइड डाउन कर दो इसको। मतलब ये पहले इस तरह था ना ऊपर, आप इधर बनाओ विद नीचे बेंड कर दो इसको। तो देखो सेम ऊपर जो था वो इधर है, लेकिन उसको हमने नीचे की तरफ बेंड कर दिया। पहले वो इस तरीके से था, नीचे वो किस तरीके से हो गया, इस तरीके से हो गया। तो ये आप बोल सकते हो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन। या इसको समझने का एक और तरीका जो है वो ये है कि अगर आप Graph को 180 डिग्री रोटेट करो, ये Graph को पकड़ो 180 डिग्री रोटेट कर दो और Graph को कोई असर ना पड़े तो उसको आप बोलोगे सिमेट्रिकल अबाउट ओरिजिन। कहने का मतलब, जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, ये वाला Graph है, आपने इसको 180 डिग्री रोटेट करना है। सबसे पहले क्या करो, आप 90 डिग्री रोटेट करो इसको। कंसीडर कर लो ये पॉइंट एक्स है, ये पॉइंट वाई है। अगर आप इसको 90 डिग्री रोटेट करोगे तो ये वाई वैल्यू इधर आ जाएगी और ये एक्स इधर आ जाएगा, मतलब आपने जस्ट इसको 90 डिग्री रोटेट करना है। तो अब ये x जो है वो यहाँ पे आ जाएगा, y जो है यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ये जो Graph इस तरह बना था, अब ये Graph इस तरह हो जाएगा। जब आप इसको 90 डिग्री रोटेट करोगे ना तो ये Graph अब इस तरह बनेगा, और ये जो इस तरह बन रहा था रोटेट करने के बाद अब ये इस तरीके से बन रहा होगा। तो ये आपने की है 90 डिग्री रोटेशन। अब आप दोबारा 90 डिग्री रोटेट करो इसको, y यहाँ पे था, अब y यहाँ पे आ जाएगा, x यहाँ पे था, अब x यहाँ पे आ जाएगा। तो जब इस Graph को आप 90 डिग्री रोटेट करोगे तो ये जो इस तरह बन रहा था अब ये इस तरीके से बनेगा, और ये जो इस कॉर्ड में बन रहा था जब आप रोटेट करोगे 90 डिग्री तो ये इस तरह बन जाएगा। तो देखो 180 डिग्री रोटेट करने के बाद आपका Graph सेम है, कोई फर्क नहीं पड़ा Graph को। तो ऐसा Graph जिसको आप 180 डिग्री रोटेट कर दो वो वाला क्या होता है, ऑड फंक्शन का Graph होता है। और साइन एक्स भी इसकी बेस्ट एग्जाम्पल है। आ, इसको आप 180 डिग्री रोटेट करो, देखना फर्क नहीं पड़ेगा। या इसको दूसरी तरह भी आप समझ सकते हो जो मैंने पहले बताया था कि ओरिजिन <coughs> कि ओरिजिन के बाद ये वाला हिस्सा है ना, आप इसको यहाँ पे आके उल्टा कर दो, यही काम किया हुआ है। ये साइन एक्स है ओरिजिन के इस तरफ, आप क्या करो इसको उल्टा कर दो तो ये वाली पीक नीचे चली जाएगी, ये वाली पीक ऊपर चली जाएगी। तो सेम देखो, ये वाली पीक नीचे चलेगी, ये वाली पीक ऊपर चलेगी। तो इस तरह भी समझ सकते हो, या आप इसको 180 डिग्री रोटेट करो और देखना Graph को कोई असर नहीं पड़ेगा। तो यहाँ से आपको समझ आ जाएगी जो ऑड फंक्शन है वो सिमेट्रिक होते हैं अबाउट ओरिजिन। तीसरा पॉइंट है if x comma y be a point on graph, कि कोई भी एक even फंक्शन का Graph हम लेट कर लेते हैं, f of x equal to x square he let कर लेते हैं, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि अगर इस Graph के ऊपर एक पॉइंट है एक्स कॉमा वाई, हम लेट कर लेते हैं, अगर आप एक्स की जगह यहाँ पे टू पुट करोगे तो आंसर क्या आएगा, फोर आएगा। तो कंसीडर कर लो ये Graph मैंने सही बनाया हुआ नहीं है, इसको इस तरह बना देते हैं। एक्चुअल Graph तो ऑब्वियसली अब आपको ऐप में ही सही मिलेगा। कंसीडर कर लो ये पॉइंट जो है ये टू है और आंसर आपको क्या मिला, फोर मिला, क्योंकि जब आप यहाँ पे टू पुट करोगे टू का स्क्वायर फोर। तो इस Graph के ऊपर एक पॉइंट है टू कॉमा फोर, ठीक है। तो अगर इस Graph के ऊपर एक पॉइंट है एक्स कॉमा वाई, तो इसी Graph के ऊपर एक और पॉइंट होगा माइनस एक्स कॉमा वाई, मतलब उसमें एक्स की वैल्यू को आप कर दो नेगेटिव। तो देखो टू कॉमा फोर इसी Graph के ऊपर है, सेम यहां पे एक पॉइंट होगा जो होगा माइनस टू कॉमा फोर, ठीक, क्योंकि even फंक्शन है। अगर आप यहाँ पे माइनस टू पुट करो तब भी फोर आ रहा है, अगर आप टू पुट करो तब भी फोर आ रहा है। तो यहाँ से आपने ऑब्जर्व किया कि अगर टू कॉमा फोर इस Graph के ऊपर है तो माइनस टू कॉमा फोर भी इस Graph के ऊपर होगा। और ये एमसीक्यूज में पूछ सकते हैं, आपको कोई भी बोल दें कि एक फंक्शन है जिस फंक्शन के ऊपर एक पॉइंट है सिक्स कॉमा थ्री और आपसे बोला जाए कि ये even फंक्शन है, तो बताओ इसके ऊपर एक और पॉइंट कौन सा होगा। तो अगर ये even फंक्शन है तो इसके ऊपर एक और पॉइंट होगा माइनस सिक्स कॉमा थ्री। इस तरीके से आप इसका आंसर दे सकते हो। इसी तरह अगर ऑड फंक्शन में आप देखो एक्स कॉमा वाई पॉइंट जो है वो अगर Graph के ऊपर है तो minus x comma minus y भी क्या होगा, Graph के ऊपर होगा। और ये देखने में आपको लग रहा है, अगर आप ये जो एक्स क्यूब वाला Graph है इसको कंसीडर करो, f of x equal to x cube, अगर इसके अंदर आप टू पुट करते हो तो आंसर आपके पास एट आता है, ठीक है। और अगर आप इसके अंदर माइनस टू पुट करोगे तो आंसर क्या आएगा, माइनस एट आएगा। सबसे पहले टू को कंसीडर करते हैं, मैंने इसके अंदर टू पुट किया और आंसर क्या आ गया, लेट से मेरे पास एट आ गया। तो इस Graph के ऊपर एक पॉइंट है टू कॉमा एट। तो अगर ये ऑड फंक्शन का Graph है तो इसके ऊपर एक और पॉइंट होगा minus two comma minus eight, मतलब एक्स और वाई दोनों को नेगेटिव कर दो। और ये आपको पता है अगर आप यहाँ पे माइनस टू पुट करो तो आंसर क्या आता है, माइनस एट। तो माइनस टू पुट किया, आंसर क्या आ गया यहाँ पे, माइनस एट आ गया, ठीक है। तो अगर ये ऑड फंक्शन का Graph है, टू कॉमा एट इसके ऊपर है तो minus two minus eight point भी इसके ऊपर होगा। तो इस पॉइंट से वो एमसीक्यूज बना सकते हैं कि भाई एक ऑड फंक्शन है जिसके ऊपर एक पॉइंट है वन कॉमा टू, तो बताओ इसके ऊपर एक और पॉइंट कौन सा होगा। देखो इक्वेशन गिवन हो, फंक्शन गिवन हो, फिर तो आप आसानी से निकाल सकते हो ना, लेकिन जब ये ना गिवन हो तो फिर मसला होता है। लेकिन उन्होंने बता दिया वो ऑड फंक्शन है तो उसका मतलब उसके ऊपर एक पॉइंट ये वाला भी होगा। और आखिरी पॉइंट मैंने एग्जाम्पल दी हुई है। सबसे पहले मैंने एग्जाम्पल दी है f of x equal to x की power n where n belongs to even number, कि जो भी आपके पास इस टाइप के फंक्शन है कि x square, x four, x six, x eight, वो सब क्या होते हैं, even फंक्शन होते हैं। इसी तरह कॉस जो है वो भी एक even फंक्शन है। इसी तरह ये जो मॉडुलस एक्स है ये भी एक even फंक्शन है। ये काफ़ी फेमस even फंक्शन है तो मैंने एग्जाम्पल दे दी है। बाकी रैंडमली कोई भी even फंक्शन हो सकता है, जैसे x square minus x four, ये जो फंक्शन है ये एक even फंक्शन है। आप यहाँ पे माइनस एक्स पुट करो, देखो फंक्शन को कोई असर नहीं पड़ेगा। तो ये जो मशहूर है वो मैंने लिख दिए, बाकी even फंक्शन तो आप जितने बना सकते हो बन जाएंगे। और यहाँ पे x की power n where n belongs to odd number, मतलब x हो गया, x cube हो गया, x four, x five, ये सब क्या होंगे, ऑड फंक्शंस होंगे, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री में अगर बात की जाए तो साइन एक ऑड फंक्शन है, टेंजेंट एक ऑड फंक्शन है। अच्छा, इनके रेसिप्रोकल भी ऑड होंगे, जैसे साइन है ना, साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक ऑड है, टेंजेंट का रेसिप्रोकल कॉट ऑड हो जाएगा। और जो इनके इनवर्स हैं, साइन इनवर्स, टेंजेंट इनवर्स, ये भी सब क्या होंगे, ऑड होंगे।
और यहाँ पे अगर कॉस Even है तो इसका रेसिप्रोकल सेक भी क्या होगा, Even होगा, और इनके इनवर्स भी क्या होंगे, Even होंगे। अब मैं कुछ एग्जाम्पल दे देता हूँ जो नॉर्मली एमसीक्यूज में पूछ रहे होते हैं। जैसे अगर आपके पास एक फंक्शन आ जाए f of x equal to x cube minus x, अब आपको अगर पता करना है ये Even है या ऑड है तो किस तरह करोगे, आप इसके अंदर x की जगह माइनस एक्स पुट कर दो, ठीक है, माइनस एक्स का क्यूब हो जाएगा माइनस एक्स क्यूब और माइनस माइनस पॉजिटिव। अब देखो ओरिजिनल फंक्शन नहीं आया आपके पास, ओरिजिनल फंक्शन है एक्स क्यूब माइनस एक्स, आपके पास आया है minus x cube plus x. तो ओरिजिनल कैसे आएगा, आप यहाँ पे माइनस कॉमन ले लो, ठीक है। तो अब देखो आपका जो आंसर आया है उसमें एक ओरिजिनल फंक्शन आ गया है विद नेगेटिव साइन, तो ये किसकी कंडीशन होती है, ऑड फंक्शन की होती है, तो ये फंक्शन ऑड फंक्शन है। इसी तरह अगर आ जाए f of x equal to x over mod x, कैसे पहचानोगे, आप माइनस एक्स पुट कर दो, इधर भी एक्स की जगह माइनस एक्स आ जाएगा, नीचे भी मॉड में माइनस एक्स आ जाएगा। आपको पता है मॉड के अंदर अगर नेगेटिव एक्स हो तो वो पॉजिटिव एक्स ही हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो आपके पास ओरिजिनल फंक्शन आ गया विद नेगेटिव साइन, इसका मतलब ये भी क्या होगा, एक ऑड फंक्शन होगा। इसी तरह आ, अच्छा ऐसी पॉसिबिलिटी भी है कि आपके पास ऐसा फंक्शन है जो Even ना हो ना वो ऑड हो। जैसे बड़ी मशहूर एग्जाम्पल है ये वाली, sine x plus cos x. अब ये जो है ना ये Even है ना ये ऑड है, क्योंकि अगर आप इसके अंदर x की जगह माइनस एक्स पुट करो तो देखना क्या होगा, साइन माइनस एक्स बराबर होगा माइनस साइन एक्स के, कॉस माइनस एक्स बराबर होगा कॉस एक्स के। अब देखो ये ओरिजिनल फंक्शन नहीं आया, ओरिजिनल फंक्शन है sine x plus cos x. अगर यहाँ पे आप माइनस कॉमन लेते हो तो तब भी देखो आपके पास ओरिजिनल फंक्शन नहीं आया, तो यहाँ पे आपके पास ओरिजिनल फंक्शन आ ही नहीं रहा, ना इस केस में ना माइनस कॉमन लेने के बाद। तो ना तो ये ऑड फंक्शन होगा ना ये Even होगा, क्योंकि इन दोनों फंक्शन में पहली शर्त तो ये कि ओरिजिनल फंक्शन आना चाहिए। अब वो विद पॉजिटिव साइन आ रहा है तो Even, विद नेगेटिव साइन आ रहा है तो ऑड, लेकिन यहाँ पे ओरिजिनल फंक्शन आपका आ ही नहीं रहा। और एक आखिरी एग्जाम्पल डिस्कस कर लेते हैं कि sine x multiply cos x, इसको देख लो, अगेन माइनस एक्स पुट करो, ठीक है, तो साइन माइनस एक्स हो जाएगा माइनस साइन एक्स के, और ये तो पॉजिटिव कॉस एक्स ही होगा, ठीक है। अब देखो आपके पास ओरिजिनल फंक्शन आ गया पूरा, ठीक है, विद नेगेटिव साइन, तो ये क्या हो जाएगा, ऑड हो जाएगा। तो इस तरीके की जितनी एग्जाम्पल आपके पास एमसीक्यूज में आ सकती हैं, जितना आप सॉल्व करोगे उतनी अच्छी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। अब एंड पे इनकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं, पाँच दस मिनट वो देख लेते हैं।
एडिशन और मल्टीप्लिकेशन की। अच्छा, जब मैंने एडिशन की बात की है तो सेम प्रॉपर्टी सब्ट्रैक्शन के लिए भी होगी। कहने का मतलब कोई भी दो Even फंक्शन को ऐड करो Even ही आएगा, कोई भी दो फंक्शन, कोई भी ऑड दो फंक्शन को ऐड करो तो ऑड आएगा, और अगर Even और Odd फंक्शन को ऐड करो तो नाइदर आएगा, मतलब ना वो Even होगा ना वो ऑड होगा। तो जो एडिशन की है सब्ट्रैक्शन की भी ये है कि अगर दो Even फंक्शन को सब्ट्रैक्ट करो तो Even आएगा, और सेम बाकियों के लिए भी है। और ये आप प्रूव भी कर सकते हो। लेट से आप यहाँ पे कोई भी, जैसे पहली प्रॉपर्टी है, कोई भी दो Even फंक्शन को ऐड कर दो, एक्स स्क्वायर और एक्स फोर जो है ये दोनों Even फंक्शन होते हैं। जब आप ऐड करोगे, अब इसको सॉल्व करो, एक्स को रिप्लेस कर दो माइनस एक्स से, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा एक्स फोर। तो देखो ओरिजिनल फंक्शन आ गया विद पॉजिटिव साइन, तो ये एक Even फंक्शन है। इसी तरह कोई भी आप दो ऑड फंक्शन ले लो, देखना आंसर ऑड ही आएगा। और Even और ऑड की तो एग्जाम्पल मैंने दे दिया आपको। देखो साइन एक्स क्या होता है, एक ऑड फंक्शन है, कॉस क्या होता है, एक Even फंक्शन। तो जब ऑड और Even फंक्शन आपस में ऐड होते हैं तो रिजल्ट में क्या आता है, नाइदर, मतलब ना Even आता है ना ऑड आता है। और वही चीज़ मैंने वहाँ पे लिखी हुई है। अच्छा, मल्टीप्लिकेशन के लिए जो प्रॉपर्टी है सेम वो डिवीजन के लिए भी है कि अगर दो Even फंक्शन को मल्टीप्लाई करो Even, दो ऑड फंक्शन को मल्टीप्लाई करो तो Even, अगर Even और ऑड फंक्शन को मल्टीप्लाई करो तो ऑड आएगा। जैसे यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल दी थी sine x multiply cos x, तो देखना एंड पे ऑड आया था, इसलिए क्योंकि ये है ऑड फंक्शन, ये है Even फंक्शन, तो Even और ऑड को मल्टीप्लाई करो तो रिजल्ट में ऑड आ रहा होता है। और लेट से ये इन्हीं दो की बात कर लेते हैं, ये दोनों Even है ना, इनको मल्टीप्लाई करो, रिजल्ट में एक्स सिक्स आएगा और एक्स सिक्स एक Even फंक्शन है। इसी तरह कोई भी दो ऑड फंक्शन को मल्टीप्लाई करो तो अब ये क्या होगा, एक्स की पावर एट, और ये भी एक Even फंक्शन होता है। तो आप इस प्रॉपर्टीज़ को प्रूव कर सकते हो। कुछ चार पांच पॉइंट हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या है, f of x equal to zero. ये वाहिद अकेला ऐसा फंक्शन है जो Even भी है और ऑड भी है। कौन सा, f of x equal to zero. कैसे यार, ये दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। जैसे अगर आप यहां पे देखो f of x equal to zero, अगर आप x की जगह माइनस एक्स पुट करो तो जीरो को कोई असर नहीं पड़ रहा, मतलब ओरिजिनल फंक्शन आपके पास आ गया, जीरो जो है वो एफ ऑफ एक्स के बराबर है ना। तो ये जो कंडीशन है ये Even फंक्शन की है, ठीक है। और इसको आप ऑड फंक्शन में किस तरह तब्दील कर सकते हो, जब आप यहाँ पे माइनस एक्स पुट करोगे तो मैंने बताया था जीरो आया, जीरो को आप इस तरह भी लिख सकते हो माइनस जीरो, ठीक है। अब देखो जीरो एक है फंक्शन विद नेगेटिव साइन, तो ये कंडीशन किसकी बन जाएगी, ऑड की बन जाएगी। तो जो f of x equal to zero है ये इवन फंक्शन की कंडीशन को भी सेटिस्फाई करेगा, ये ऑड फंक्शन की कंडीशन को भी सेटिस्फाई करेगा। तो ये वाहिद ऐसा फंक्शन है जो इवन भी है और ऑड भी है। इसी तरह इवन फंक्शन जितने होते हैं वो मैनी टू वन होते हैं। मैनी टू वन फंक्शन मैंने बताया था कि एटलीस्ट दो ऐसी एक्स वैल्यूज होंगी जिनका सेम वाई वैल्यू होगी, और ये आपने देखा है। जैसे इस फंक्शन को बात करो, ये एक इवन फंक्शन है, तो इसमें अगर आप टू पुट करो आंसर फोर आएगा, माइनस टू पुट करो तब भी आंसर क्या होगा, फोर होगा। तो इन दो डिफरेंट एक्स वैल्यू की देखो सेम वाई वैल्यू है, ठीक है। और ऐसे तो बेतहाशा एक्स वैल्यूज हैं इसके अंदर, आप थ्री पुट करो या माइनस थ्री पुट करो, आंसर जो है वो हमेशा नाइन ही आएगा। तो जितने इवन फंक्शंस होते हैं सब क्या होते हैं, मैनी टू वन फंक्शन होते हैं। और जितने ऑड फंक्शन होते हैं ज़्यादातर केसेस में वो वन टू वन है। जैसे अगर आप इसकी बात करो ये वन टू वन है, और वन टू वन पता करने का तो काफ़ी ईजी तरीका है, आप हॉरिजॉन्टल लाइन बना दो, ठीक है। लेकिन सारे odd function one to one नहीं होते, क्योंकि देखो साइन एक्स जो है ये एक ऑड फंक्शन है, लेकिन ये वन टू वन नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो ऑड फंक्शन में और may not be one to one, one to one function, कि वो वन टू वन फंक्शन हो भी सकते हैं और वो वन टू वन फंक्शन नहीं भी हो सकते, ठीक है। अच्छा जी, और आखिरी पॉइंट क्या है, वो ये है कि अगर आपका जो एक फंक्शन गिवन है, ठीक है, कोई भी एक फंक्शन है, ऐसा फंक्शन जिसको आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, ज़रूरी नहीं कि हर फंक्शन को आप डिफ्रेंशिएट कर लोगे। जो मॉड एक्स है ना, आ, इस फंक्शन को आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते ओरिजिन के ऊपर। ओरिजिन के ऊपर शार्प कॉर्नर होता है इस Graph के ऊपर, तो दैट्स वाई मॉडुलस फंक्शन को आप ओरिजिन के ऊपर डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, ठीक है। मैं ऐसे फंक्शन की बात करूं जिसको आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपके पास एक फंक्शन मौजूद है, कंसीडर कर लेते हैं साइन एक्स, ठीक है, और एक और एग्जाम्पल कंसीडर करते हैं कॉस एक्स, ठीक है। तो अगर आपका फंक्शन ऑड है और आप इसका डेरिवेटिव लो, साइन का डेरिवेटिव क्या होगा, कॉस एक्स हो जाएगा। तो देखो साइन फंक्शन ऑड था और उसका डेरिवेटिव क्या आ गया, इवन आ गया। तो अगर एक फंक्शन ऑड है तो उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, इवन हो जाएगा। और अगर एक फंक्शन इवन है तो उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, ऑड हो जाएगा। जैसे f of x cos x एक इवन फंक्शन है, इसका डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स, ये क्या होगा, ऑड होगा। कैसे चेक कर सकते हो आप, x की जगह पे यहाँ पे पुट कर दो माइनस एक्स, इस x की जगह पे मैंने माइनस एक्स पुट कर दिया, ठीक है। आपको पता है साइन माइनस एक्स किसके बराबर होता है, माइनस साइन एक्स के, ठीक है। तो देखो ओरिजिनल फंक्शन आ गया, ओरिजिनल फंक्शन आ गया ना विद नेगेटिव साइन, तो यहां से आपको पता चल जाएगा ये एक ऑड है। तो अगर एक फंक्शन इवन है, if f of x is even, then उसका डेरिवेटिव जो है वो ऑड हो जाएगा, और अगर एक फंक्शन ऑड है तो उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, इवन हो जाएगा। ये आप अलजेब्रिक फंक्शन में भी ट्राई कर सकते हो। जैसे एक्स स्क्वायर एक इवन फंक्शन है, इसका डेरिवेटिव टू एक्स ऑड होता है। इसी तरह एक्स क्यूब जो है ये एक ऑड फंक्शन है, इसका डेरिवेटिव थ्री एक्स स्क्वायर एक इवन फंक्शन होगा। That's it. Even and odd function से रिलेटेड यही प्रॉपर्टीज थी।